हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 29 जून। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 29 जून 2023 के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। सबसे पहले तो आगे बढ़ने से पहले जान लीजिए 29 जून को मनाया जाता है विश्व सांख्यिकी दिवस और ये हम लोग मनाते हैं पीसी महालनोबिस जी की जयंती के अवसर पर, जिन्हें भारत में सांख्यिकी का जन्मदाता कहा जाता है। चलिए तो शुरू करते हैं हम लोग कल के रिविजन से। कल हम लोगों ने पढ़ा था एमएसएमई दिवस मनाया जाता है 27 जून को। फीफा ने अंडर 17 विश्व कप की मेजबानी जो है इंडोनेशिया को दे दी है। पेरू को पहले दिया गया था लेकिन अब उसको हटा करके इंडोनेशिया को दे दिया गया है। मुंबई में आठवां ग्लोबल फार्मास्यूटिकल क्वालिटी समिट आयोजित किया गया, जिसकी थीम थी patient centricity new paradigm of manufacturing and quality. DBS bank India के एमडी बन गए हैं रजत वर्मा और पुरुष one day world cup trophy जो है एक नए अंदाज में वायुमंडल के समताप मंडल में लॉन्च की गई है। इस बार भारत मेजबानी करने जा रहा है आईसीसी पुरुष विश्व कप की। लीग वन में सर्वश्रेष्ठ विदेशी खिलाड़ी का पुरस्कार मिला है लियोनेल मेसी को और नंदी पोर्टल का शुभारंभ अभी केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला जी ने किया है। किरियाकोस मित्सोताकिस ने अभी ग्रीस के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किया है और एसएनपी ग्लोबल रेटिंग के अनुसार सिक्स परसेंट रहने वाली है भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट। और फिजी ने अभी हाल में 2024 में अपना पहला दूतावास इजराइल में खोलने की घोषणा की है। ये टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया क्विकली रिवीजन। अब बात करेंगे हम लोग आज की Current Affairs की। तो पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग, ये 2024 के लिए जारी कर दी गई है और इसमें आपको बताना है कि कौन सा संस्थान, कौन सा भारतीय संस्थान टॉप पर है, ठीक है ना। मतलब जब भारत वाली संस्थानों की बात आती है तो उनमें टॉप पर कौन है, ठीक है। ओवरऑल में तो टॉप पर अलग होगा ही, भारतीय इंस्टीट्यूट में टॉप पर कौन है, तो भारतीय इंस्टीट्यूट में टॉप पर है दोस्तों आईआईटी बॉम्बे। और अगेन बारहवीं बार लगातार मैसाचुसेट इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो है एमआईटी यूनिवर्सिटी अमेरिका की, ये लगातार बारहवें वर्ष टॉप पर रही है, ठीक है, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में। यहाँ पर देखिए बिजनेस स्टैंडर्ड का आर्टिकल है, QS world university ranking 2024 released, IIT Bombay top Indian university. तो आईआईटी बॉम्बे की वैसे तो देखी जाए ओवरऑल में तो एक सौ उनचासवीं रैंक है, लेकिन भारतीय इंस्टीट्यूट में ये टॉप पर है। क्लियर है। तो यहाँ पर देखो पूरी लिस्ट है टॉप थ्री, टॉप थ्री की। तो दूसरे स्थान पर कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है यूके का, यूनाइटेड किंगडम का, और यूनाइटेड किंगडम की ही ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ये तीसरे पर है। भारत में टॉप यूनिवर्सिटीज की बात करें तो आईआईटी बॉम्बे है टॉप पर, एक सौ उनचासवीं इसकी ओवरऑल रैंक है। सेकंड पर आईआईटी दिल्ली है, इसकी ओवरऑल रैंक है एक सौ सत्तानवेवीं। और Indian Institute of Sciences Bengaluru जो है ये थर्ड पर है, इसकी रैंक है ओवरऑल में दो सौ पच्चीसवीं। अब ये तो है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग। मैंने आपको बताया था कुछ दिन पहले ही एनआईआरएफ की रैंकिंग, एनआईआरएफ की रैंकिंग, ठीक है ना, नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क की, जो भारत सरकार द्वारा जारी की जाती है भारत के इंस्टीट्यूट्स के लिए, भारत की यूनिवर्सिटीज के लिए। तो इसमें लगातार पांचवीं बार टॉप पर कौन रहा था? आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास जो है ओवरऑल कैटेगरी में ये टॉप पर रहा था। वैसे इंजीनियरिंग वाली कैटेगरी में भी ये टॉप पर ही रहा था और वहीं रिसर्च वाली कैटेगरी में Indian Institute of Sciences Bengaluru top पर रहा था। तो आपको एनआईआरएफ की भी रैंकिंग याद करनी है, इसको भी याद रखना है, ठीक है। अगला, हाल ही में उत्तर प्रदेश में ऑपरेशन कन्विक्शन शुरू किया गया, इसका संबंध किससे है? तो ऑपरेशन कन्विक्शन शुरू किया गया है, ये दोस्तों गौ हत्या से रिलेटेड है और जो सीरियस क्राइम होते हैं ना उनसे रिलेटेड है। उनसे रिलेटेड जो अपराधी हैं उनको त्वरित सजा मिल सके, जल्द से जल्द गिरफ्तारी हो सके, इसके लिए बाबा जी ने लॉन्च किया है ये ऑपरेशन कन्विक्शन, ठीक है। यूपी के सीएम ने इसे लॉन्च किया है और इसको पॉस्को एक्ट के तहत भी किया जाएगा, शामिल किया जाएगा, मतलब इसमें चाइल्ड अब्यूज केसेस भी शामिल किए जाएंगे, काउ स्लाटर जो गौ हत्या वाले केसेस होते हैं उनको भी ऐड किए जाएंगे, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश ने ये शुरू किया हुआ है, ठीक है, राज्य में अपराधियों और संगठित अपराध का मुकाबला करने के लिए। ऑपरेशन कन्विक्शन का उद्देश्य है कि दोष सिद्ध की प्रक्रिया में तेजी लाई जा सके, ठीक है, जल्दी से आरोप जो है वो साबित किया जा सके और इसको मतलब कि प्रूव करके सजा उनको दी जा सके। और इसके तहत बलात्कार, हत्या, गौ हत्या, धर्म परिवर्तन ऐसे जघन्य अपराधियों को शामिल किया जाएगा और पॉक्सो एक्ट के तहत मामले दर्ज किए जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर उत्तर प्रदेश के बारे में बात कर लेते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य होता है। लखनऊ इसकी कैपिटल है। योगी आदित्यनाथ जी बीजेपी पार्टी के सीएम हैं और गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। यहाँ पर झीलों की बात करें तो रामगढ़ ताल, सुरहा ताल, गोविंद वल्लभ पंत सागर है, मोती झील है। दुधवा नेशनल पार्क ये इकलौता नेशनल पार्क है जो कि कहाँ पर है? ये है कहाँ पर? लखीमपुर खीरी में, लखीमपुर खीरी में है और ये उत्तर प्रदेश का इकलौता नेशनल पार्क है। नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य, Pilibhit tiger reserve, Chandraprabha game sanctuary है। लोक नृत्य में चरकुला नृत्य बहुत ही फेमस है, ये पूछा जाता है, ठीक है ना। नौटंकी, रासलीला, रामलीला, धोबिया, थाली, चौथ, पौता, छोरा, ये सभी यहाँ के प्रमुख लोक नृत्य हैं। और टोटल 75 जिले हैं, सबसे जिलों के मामले में भी सबसे ज्यादा है, विधानसभा सीटें भी सबसे ज्यादा हैं, ज्यादा हैं, विधान परिषद, लोकसभा, राज्यसभा सब में सबसे ज्यादा ज्यादा सीटें हैं क्योंकि पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है। यहीं से दोस्तों ये आठ राज्यों से अपना बॉर्डर शेयर करता है और एक केंद्र शासित प्रदेश से अपना बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। यूपी के सात जिले जो हैं ये नेपाल से अपना बॉर्डर लगाते हैं, सात जिले ही बिहार से अपना बॉर्डर लगाते हैं और सात ही जिले दोस्तों उत्तराखंड से अपना बॉर्डर लगाते हैं। तो ये तीन तीन जो है ना आप बहुत ही अच्छे से याद रख सकते हो, ठीक है। बाकी ग्यारह जिलों से मध्य प्रदेश अपना बॉर्डर लगाता है, छह जिलों से हरियाणा से बॉर्डर लगाता है, ठीक है। और तीन जिलों से नई दिल्ली से और एक जिले से हिमाचल प्रदेश से अपना बॉर्डर शेयर करता है। वैसे सोनभद्र जो है ये इकलौता ऐसा जिला है जो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड और बिहार इन सबसे अपना बॉर्डर शेयर करता है, यानी कि चार अन्य राज्यों से अपना बॉर्डर शेयर करता है। क्लियर है ना? आगे बढ़ते हैं। आपको ऐसे थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा जानकारी रोजाना मैं देता रहूंगा जब जब यूपी की बात आएगी, तो इससे आप यूपी स्पेशल भी धीरे धीरे तैयार कर पाओगे। फिलहाल राजकीय पशु की बात करें तो बारहसिंगा है, राजकीय पक्षी है सारस, राजकीय फूल है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक। अगला, हाल ही में क्रेडिट कार्ड आधारित यूपीआई भुगतान की अनुमति देने वाला पहला पीएसबी बैंक कौन बना? तो दोस्तों यूपीआई बेस्ड क्रेडिट कार्ड आधारित यूपीआई बेस्ड पेमेंट की अनुमति देने वाला पहला पब्लिक सेक्टर का बैंक बन गया है केनरा बैंक। पब्लिक सेक्टर का बैंक मतलब सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक, यानी कि कहें शुद्ध भाषा में सरकारी बैंक, ठीक है, सरकारी बैंक। आपको पता है सरकारी बैंकें कितनी है भारत में? केवल और केवल 12 सरकारी बैंकें हैं भारत में, ठीक है ना। तो ऐसी पहली ये पीएसबी यानी पहली सरकारी बैंक बन गई है जो credit card based UPI payment को अनुमति देगा, ठीक है। यानी कि अब यहां पर भी यूपीआई पेमेंट जो होगा वो रुपे क्रेडिट कार्ड के थ्रू हो सकेगा। इसने रुपे क्रेडिट कार्ड भी जारी करना शुरू कर दिए हैं यूपीआई पेमेंट वाले, ठीक है। तो रुपे ने ये शुरू किया था एक नया इनिशिएटिव जिससे क्रेडिट वाली सुविधा यूपीआई पेमेंट के थ्रू भी हो सके, और आप इसका एडवर्टाइजमेंट वगैरह देखते ही होंगे टीवी वगैरह में, मोबाइल वगैरह में। ओके, तो भारत का पहला सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक बन गया है फिलहाल केनरा बैंक। क्लियर है। केनरा बैंक के बारे में बात करें तो 1906 में इसकी स्थापना हुई थी, बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है। इसके एमडी और सीईओ हैं के सत्यनारायण राजू। कौन है? के सत्यनारायण राजू। अगला, जून 2023 में किस खिलाड़ी को एमसीसी विश्व क्रिकेट समिति में शामिल किया गया? तो दोस्तों अभी हाल ही में तीन खिलाड़ियों को, जिनमें से एक भारतीय खिलाड़ी रही हैं झूलन गोस्वामी, जो कि पूर्व भारतीय महिला क्रिकेटर रही हैं, इनको हीथर नाइट को, इंग्लैंड की ये महिला क्रिकेटर हैं, इयॉन मॉर्गन को, ये भी इंग्लैंड के क्रिकेटर हैं, पुरुष क्रिकेटर हैं। तो इन सभी को अभी हाल ही में एमसीसी ने अपनी वर्ल्ड क्रिकेट कमेटी में शामिल किया है, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिएगा, तीन खिलाड़ी हैं जिनमें एक भारतीय हैं जो कि हैं झूलन गोस्वामी। बहुत ही फेमस है, दुनिया में अभी तक सबसे ज्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड इन्हीं के नाम बना हुआ है महिलाओं में, ठीक है, महिला क्रिकेटरों में। और जैसे महिला क्रिकेटरों में रन की बात की जाए तो मिताली राज जो है वो सबसे टॉप पर आती हैं सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में। फिलहाल यहाँ पर इन तीनों क्रिकेटरों को दुनिया के वर्तमान और पूर्व प्रसिद्ध अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर लिस्ट में यानी कि डब्ल्यूसीसी में ऐड कर दिया गया है, ठीक है। वैसे ये एमसीसी की मानद आजीवन सदस्य भी चुन जा, चुनी जा चुकी हैं झूलन गोस्वामी। अभी अप्रैल 2023 में इनको चुना गया था और मैंने बताया था, ये क्वेश्चन कवर कराया था, ठीक है। मिताली राज को भी चुना गया था। तो मानद आजीवन सदस्य के रूप में ये ऑलरेडी वहां पे हैं और अब एमसीसी की ये विश्व क्रिकेट कमेटी में भी शामिल हो गई हैं। अगला, हाल ही में चर्चे में रही पुस्तक the Yoga Sutra for children किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखो ये पुस्तक लिखी गई है दोस्तों रूपा पाई के द्वारा। रूपा पाई एक जानी मानी लेखिका हैं, प्रसिद्ध लेखिका हैं, इनकी एक पुस्तक ऑलरेडी बहुत ज्यादा फेमस हो चुकी है और अभी हाल ही में इन्होंने ये योग सूत्रा फॉर चिल्ड्रन नाम की एक नई पुस्तक जारी की है। इससे पहले the Gita for children launch की थी और ये फेमस रही थी, बेस्ट सेलिंग बुक बनी थी, अवार्ड भी इसने जीता था। तो रूपा पाई की ये पुस्तक है, याद रखिएगा। और इसमें इन्होंने पतंजलि के योग पर 2000 साल पुराने पाठ के रहस्यों को बच्चों के लिए, खास करके बच्चों के लिए सूटेबल बनाने के लिए लॉन्च किया है, the Yoga Sutra for children नाम से पुस्तक। पिछले दिनों में कौन कौन सी पुस्तकें आई हैं उनको हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। अभी इंडियाज फाइनेंस मिनिस्टर्स नाम से पुस्तक आई अशोक कुमार भट्टाचार्य की, ए लाइफ वेल स्पेंट आई सतीश चंद्रा की, मास्टर रेजिडेंशियल रियल एस्टेट आई अश्विनिंदर सिंह की, नालंदा आई अभय के की, अजय टू योगी आदित्यनाथ ये शांतनु गुप्ता की आई है पुस्तक। इसके अलावा the power of one thought B K Shivani की पुस्तक है, री, रिंग साइड डॉक्टर विजय दारडा की, NTR a political biography Ramchandra Murthy Kondubhatla की पुस्तक, गट्स एंड ऑयन अमित ब्लड बाथ जो है ये आदित्य भूषण की पुस्तक है और the golden years Ruskin Bond की पुस्तक। ये पिछले दिनों की पुस्तकें हैं, इनको आप ध्यान रखिएगा। अच्छा दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको उस दिन भी अनाउंस किया था आकर के लाइव परसों कि 30 जून से सीजीएल की तैयारी कराई जाएगी बेहतरीन तरीके से। तो आज दिन में आपको एक वीडियो के माध्यम से मैं बताऊंगा कि क्लासेस की स्केड्यूल क्या है। बिल्कुल फ्री में यूट्यूब पर क्लासेस होने वाली हैं 30 जून से और जबरदस्त सीरीज होने वाली है, अंतिम प्रहार सीरीज होने वाली है और इसके तहत आपका पूरा कंप्लीट gs तैयार कराया जाएगा सीजीएल के लिए। यकीन मानिए लास्ट टाइम पर अगर आप ये सीरीज के सभी वीडियोस देख लेते हैं ना, सभी क्लासेस कर लेते हैं ना, तो आपका सीजीएल में gs का जो स्कोर जो आपने जो भी सोचा होगा उससे 1.5 गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। ठीक है, आपको बस ये 14 दिन जो है वो मेरे साथ लगाने हैं। 30 जून से लेकर के मैं 14 जुलाई तक आपको बहुत ही बेहतरीन हर टॉपिक पर क्लासेस देने वाला हूं। इसमें कंप्यूटर की भी मैराथन है, इसमें साइंस की मैराथन, इसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, इसके अलावा current affair topic wise, static GK topic wise, इन सब की मैराथन पूरा डिजाइन किया जा रहा है। टाइपिंग के लिए दे दिया गया है, सारा कंटेंट तैयार हो रहा है। बहुत ही चुनिंदा चुनिंदा प्रश्न चुने गए हैं, पिछले साल जो पूछे गए हैं उनको भी लिया गया है, इस बार भी कंपाइल किया गया है बहुत ही बेहतरीन तरीके से। तो 30 जून को आपको जुड़ना है। पर डे 2 क्लासेस होंगी। जितने लोग भी CGL, CHSL, MTS या जिसका भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना, वो सब इससे जुड़ सकते हैं। बहुत ही शानदार इसमें क्वेश्चंस लिए जा रहे हैं और एक्सप्लेनेशन के साथ आपको बताए जाएंगे कम से कम समय में, जैसे 3-3 4-4 क्लासेस में एक एक सब्जेक्ट कंप्लीट करा जाएगा मैराथन के तौर पर। और एक क्लास होगी आपकी दिन में 12 बजे और एक क्लास होगी आपकी रात में 8 बजे, यूट्यूब पर ही होगी। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जुड़िएगा जरूर 30 जून के बाद से, और आज दिन में इस पर डिटेल वीडियो आएगी और पूरा अच्छे से और भी बताया जाएगा आपको। ठीक है, चलिए, हिंदुस्तान यूनिलीवर के नए एमडी और सीईओ कौन बने? तो ये बन गए हैं दोस्तों रोहित जावा।
रोहित जावा को Hindustan Unilevers limited, Hindustan Unilevers limited जो है ना, ये एक्चुअली में ब्रिटिश कंपनी है, HUL, ठीक है ना। लेकिन इतना देखो नाम भी इसका इस प्रकार से रखा गया है और साथ ही साथ में ये इतने प्रोडक्ट्स भारत में यूज कर बनाती है और हम लोग डेली यूज में यूज करते हैं कि हम लोग को पता भी नहीं है कि ये किसका प्रोडक्ट है। हिंदुस्तान यूनिलीवर्स लिमिटेड जो है इसने अपना नया एमडी और सीईओ रोहित जावा को चुना है फिलहाल के लिए। ये आप जो डेली बेसिस पर यूज करते हो ना, साबुन, तेल, शैम्पू वगैरह, उसके बाद और भी घरेलू सामग्रियां, बहुत सारी चीज़ें, इसमें लगभग मैक्सिमम आपको देखने को मिलेगा कि ये HUL कंपनी का है, हिंदुस्तान यूनिलीवर कंपनी का, ठीक है। और ये कंपनी जो है ये ब्रिटिश की है, लेकिन ब्रिटिश कंपनी इसका भारत में जो यूनिट है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के नाम से, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में बनाया गया था, 1933 में यह स्थापित हुआ था। बहुत ही पुरानी कंपनी है ये, ठीक है। अगला देखते हैं। अच्छा, ये किसकी जगह पर आए हैं? संजीव मेहता की जगह पर आए हैं, जो कि 2013 से ही सीईओ और एमडी थे, बहुत ही पुराने एमडी और सीईओ थे और अब जाकर के 10 साल बाद वो रिटायर हुए हैं। रोहित जावा उनकी जगह पर आए हैं। अगला, जून 2023 में pm modi ने भोपाल से कितने वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई है? तो पीएम नरेंद्र मोदी जी ने अभी हाल ही में 5 नई वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई है। देखो, वंदे भारत एक्सप्रेस ये इंडिया की पहली और आ, समझ लो कि सबसे बेस्ट तरीके से सुचारू रूप से जो चल रही है सेमी हाई स्पीड ट्रेन है ये, ठीक है, स्वदेशी रूप से बनाई गई है और इसी का पुराना नाम तो था ट्रेन 18। अगर आपको याद हो, जब ये आ, 2018 में लॉन्च की गई थी सबसे पहले, तो क्योंकि ये 18 महीनों में बन करके तैयार हुई थी इसीलिए इसका नाम ट्रेन 18 रखा गया था, ठीक है। तो अभी हाल ही में, तब से ये चल ही रहा है, कई जगहों पर चला, और अभी हाल ही में 5 और नई वंदे भारत एक्सप्रेस को मंजूरी मिली है, मतलब इसको हरी झंडी दिखाई है pm modi ने। ये कहाँ कहाँ से कहाँ कहाँ तक चलेंगी, देखो, एक तो जाएगी रानी कमलापति रेलवे स्टेशन भोपाल से लेकर के जबलपुर के बीच में, ठीक है। रानी कमलापति स्टेशन ये वही वाला है जो भारत में ऐसा, ऐसा पहला रेलवे स्टेशन बना था जो पूरी तरीके से एयरपोर्ट की तरीके से डिजाइन किया गया था, ठीक है, एयरपोर्ट जैसी सुविधाओं वाला। दूसरी जाएगी खजुराहो भोपाल इंदौर होते हुए, तीसरी मंडगांव गोवा से मुंबई, और चौथी धारवाड़ बेंगलुरु के बीच में जाएगी, और पांचवी जाएगी हटिया पटना के बीच में, ठीक है। तो ट्रेन 18 की शुरुआत 2018 से हुई थी, पहली वाली वाराणसी से दिल्ली चली थी। ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। दुनिया भर में सबसे बड़े सड़क नेटवर्क के मामले में भारत किस स्थान पर आ गया है? तो दोस्तों, भारत दुनिया भर के सबसे बड़े रोड नेटवर्क के मामले में आ गया है दूसरे स्थान पर। इसने चाइना को पीछे कर दिया है, इंडिया ने अब चाइना को पीछे कर दिया है। टॉप पर अभी अमेरिका बना हुआ है, सिर्फ अमेरिका ही अपन अपन लोगों से आगे है, बाकी हम लोगों ने चाइना को पीछे कर दिया है। और नितिन गडकरी ने जैसे कि अनाउंस भी किया था कि 2025 तक भारत की सड़कें वो अमेरिका की सड़कों के बराबर हो जाएंगी, यानी 2025 तक हम लोग अमेरिका की भी बराबरी कर लेंगे और फिर आने वाले सालों में उनको भी पीछे ही कर देंगे।
फिलहाल India's road network grew by 59% in 9 year. पिछले 9 सालों में लगभग 60% की ग्रोथ देखने को मिली है इंडिया के रोड नेटवर्क में, ठीक है। 1.45 लाख किलोमीटर का सड़क नेटवर्क हो गया है। ये डाटा एग्जैक्टली आपसे पूछा जाएगा, आपसे पूछा जाएगा कि 2014 के बाद से भारत ने कितने किलोमीटर का सड़क नेटवर्क जो है वो बढ़ाया है, तो 1.45 लाख किलोमीटर जो होगा, ये ध्यान रखिएगा। भारत दूसरे पर आ गया है। एनएचएआई ने इसकी घोषणा की है, यानी कि national highways authority of India ने घोषणा की है, ठीक है। और एनएचआई के द्वारा सबसे लंबा जो भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे, इसका भी काम लगभग लगभग पूरा हो चुका है। अच्छा, वैसे एक्सप्रेसवे की बात आ ही रही है तो मैं आपको फिर से कुछ रिवाइज करा देता हूँ। देखो, अभी रिसेंटली बीडीओ का एग्जाम हुआ है और आने वाली वैकेंसीज भी काफ़ी ज़्यादा यूपी से हैं, तो मैं आपको यूपी के बारे में ज़्यादा फोर्सफुली बता रहा हूँ। देखो, यूपी में ना सबसे ज़्यादा एक्सप्रेस वेज हैं, 13 एक्सप्रेस वे एक्सप्रेस वे हैं, लेकिन अभी 7 तो वर्किंग में है, बाकी अभी 6 पर काम चल रहा है। 7 जो वर्किंग में है उनमें सबसे बड़े में अगर बात किया जाए तो गंगा एक्सप्रेसवे है। वैसे अभी के टाइम पर अगर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे को छोड़ दें तो अभी के टाइम पर सबसे लंबा एक्सप्रेसवे गंगा एक्सप्रेसवे ही है। पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर ये लंबाई वाला है गंगा एक्सप्रेसवे, और इसका उद्घाटन pm modi ने किया था शाहजहांपुर में। कहां पर? शाहजहांपुर, यूपी का एक जिला है वहां पर। इसके अलावा एक और है पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, इसका उद्घाटन pm modi ने कहां पर किया था? सुल्तानपुर में, यूपी का ही ये भी एक जिला है, ठीक है। इसके अलावा अच्छा, जो ये पूर्वांचल एक्सप्रेसवे है इसकी लंबाई अगर आप पूछी जाए तो आप बताएंगे 321 किलोमीटर की। और इसके अलावा एक और है बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे, इसका भी उद्घाटन अभी किया गया, मतलब ये तीनों जो हैं ये 2022 में ही उद्घाटन किए गए और 2021 में, मतलब 2021 के लास्ट में, चुनाव के पहले ही वही। तो 2021 में जब इसका उद्घाटन किया गया बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का, इसका उद्घाटन कहां पर किया गया? यूपी के जालौन में। ये तीनों आपको याद रखने हैं। अगला देखते हैं, विशेष ओलंपिक विश्व खेल 2023 अभियान कुल कितने स्वर्ण पदक जीत करके भारत ने समाप्त किया? तो देखो, विशेष ओलंपिक विश्व खेल अभी आयोजित हुए, ये क्या है? ये दोस्तों जो दिव्यांग होते हैं या जो विकलांग होते हैं, जो दृष्टिबाधित होते हैं, उनके लिए एक ओलंपिक होता है। उसमें भारत ने अपना गेम समाप्त किया और भारत को 202 मेडल प्राप्त हुए, यानी भारत ने टोटल 202 मेडल इसमें गेन किए हैं, जिनमें से 76 तो गोल्ड ही थे, 76 गोल्ड थे, 75 सिल्वर थे और 51 ब्रॉन्ज मेडल मिले भारत को, ठीक है। इंडिया ने यहाँ पर काफी अच्छा परफॉर्म किया है। 17 से 25 जून के बीच में आयोजित हुआ, बर्लिन जर्मनी में आयोजित हुआ है। 16वां इसका संस्करण था, ठीक है। दुनिया भर से जो बौद्धिक विकलांग हजारों एथलीट हैं ये सभी इसमें शामिल होते हैं।
वैसे ओलंपिक की बात करें तो अगला वाला ओलंपिक कहाँ पर खेला जाना है? पेरिस में खेला जाना है। और कब खेला जाना है? 2024 में खेला जाना है, यानी अगली साल खेला जाना है। कौन सा संस्करण होगा? 33वां संस्करण होगा इसका, ठीक है ना, ओलंपिक का। अगला, हाल ही में लिथियम आयन बैटरी के अमेरिकी सह आविष्कारक जॉन बैनिस्टर गुड इनफ का निधन हो गया। इन्हें किस वर्ष नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो दोस्तों जॉन बैनिस्टर गुड इनफ, इनको 2019 में अभी नोबेल प्राइज मिला था और इन्होंने ही लिथियम आयन बैटरी की खोज की थी। इसके ये सह आविष्कारक थे, ठीक है ना, और इन्होंने ही मिल करके लॉन्च किया था और इसके लिए इनको अभी 2019 में नोबेल पुरस्कार भी मिला था। अगर आप काफ़ी दिनों से अगर तैयारी कर रहे होंगे तो फिर आपको याद भी होगा ये नाम, ठीक है ना, गुड इनफ। तो गुड इनफ के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस थे और याद भी कराया गया था आपको। इनको नोबेल पुरस्कार स्टेन विटिंगम के साथ मिला था। मिलकर के इन्होंने दोनों ने लिथियम को टाइटेनियम सल्फाइड सीट में संग्रहित करने का एक उपलब्धि हासिल किया था, इस वजह से इनको पाया था, आ, मिला था ये, ठीक है। अब देखो एक चीज और, इनका एक सौ एक जन्मदिन आने वाला था, सिर्फ एक ही महीने दूर थे, लेकिन उससे पहले चल बसे। 100 साल से ज्यादा ये जी चुके थे। तो बैनिस्टर गुड इनफ, इनका नाम याद रखिएगा, ये लिथियम आयन बैटरी के संस्थापक हैं, ठीक है। चलिए, तो ये तो थे टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चन आज के दिन से। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो उसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए अब हम लोग रिवीजन सेक्शन पर बात करेंगे। आज 44वां दिन है। विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? 11 अप्रैल को मनाया गया। और अभी हाल ही में कलाकार दांते आंकिया उकवाई, इन्होंने विंटर यूथ ओलंपिक में गैंगवान 2024 के लिए पदक डिजाइन प्रतियोगिता जीत ली है। ब्राजील के रहने वाले हैं। पेरू ने 2023 फीफा अंडर 17 विश्व कप की मेजबानी करने से हटाया गया जा चुका है। देखो अभी मैंने आपको रिसेंटली बताया ना कि अप्रैल में इनको पहले बनाया गया था, फिर पेरू को हटा दिया गया, मेजबानी करना था इसे। अब कौन कर रहा है? इंडोनेशिया कर रहा है। यही है देखो फायदा रिवीजन का। रिवीजन में आपको वो पुराने पॉइंट्स भी, वो पुराने क्वेश्चन भी मिलेंगे जो अब अपडेटेड होकर के भी आ रहे हैं, ठीक है। चलो, तो जो हटाया गया था पेरू को, अब नया कौन जोड़ा गया है ये भी आप जान गए हैं, इंडोनेशिया को जोड़ा गया है। इंडोनेशिया मेजबानी करेगा। भारत सरकार ने पेंशन बढ़ाने के लिए 4 सदस्यीय समिति का गठन किया है और अभी हाल ही में द्रौपदी मुर्मू जी ने महिलाओं और बुजुर्गों की सुरक्षा के लिए भरोसा ऐप का लॉन्चिंग किया हुआ है। ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा भी गया था अभी एग्जाम में। और अभी बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास ओरियन 2023 ये फ्रांस में आयोजित हुआ, ये भी इंपॉर्टेंट है। केंद्र शासित प्रदेश ने अभी हाल ही में बसोहाली पेंटिंग को जीआई टैग मिला है। ये जम्मू कश्मीर का प्रोडक्ट है बेसिकली बसोहाली पेंटिंग, ये भी याद रखिएगा। जम्मू कश्मीर के केसर को भी मिल चुका है जीआई टैग। इसके अलावा इसी के इसी के आ, कौन सा एक है गुच्छी मशरूम, गुच्छी मशरूम, इसको भी जीआई टैग मिल चुका है, ठीक है ना। ये जम्मू कश्मीर का ही प्रोडक्ट है। उत्तर कोरिया के पानी के अंदर परमाणु हमला करने वाले हैंडल 2 ड्रोन का परीक्षण इसने किया है। पानी के अंदर परमाणु हमला करने वाले ड्रोन।
अंतरिक्ष एजेंसी ESA यानी यूरोपियन एजेंसी स्पेस एजेंसी ने बृहस्पति ग्रह के उपग्रहों का पता लगाने के लिए जूस मिशन लॉन्च किया है। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा आपसे। आईपीएल में सबसे उम्रदराज विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं अमित मिश्रा। और अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बिग कैट्स अलायंस का शुभारंभ किया गया pm modi जी के द्वारा। अभी ये पूछा गया था एग्जाम में, अभी ये पूछा गया था वीडियो के एग्जाम में, ठीक है ना। इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का शुभारंभ किया गया है और मैं दावे के साथ कह सकता हूं इसको बहुत कम चैनल्स ने इसको कवर किया था, ठीक है ना, इस क्वेश्चन को। और अभी हाल ही में किस राज्य में विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र स्थापित किया गया? उत्तर प्रदेश में स्थापित किया गया है, ठीक है ना। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिएगा। भारत, बांग्लादेश और जापान, इन तीनों के बीच में कनेक्टिविटी बैठक का आयोजन किया गया त्रिपुरा भारत में। आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले खिलाड़ी डेविड वार्नर बन गए हैं, ठीक है। सबसे तेज विदेशी खिलाड़ी, सबसे ज्यादा रन बनाने वाले भी यही हैं। सांख्यिकी 2023 में अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है सी आर राव ने। वैसे सांख्यिकी से आज ही मैंने आपको बताया 29 जून है आज, आज भारतीय सांख्यिकी दिवस भी है। हाल ही में ऑर्लियंस मास्टर्स इसका पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? प्रियांशु राजावत ने जीता है। रिमोट सेंसिंग अनुप्रयोगों को सक्षम करने के लिए sat two six U nano satellite launch किया है यूएई ने। गृह मंत्री ने अरुणाचल प्रदेश में वाइब्रेंट विलेजेस का शुभारंभ किया है, ये भी इंपॉर्टेंट है। विश्व वैक्सीन कांग्रेस में किस वैक्सीन निर्माता कंपनी को बेस्ट प्रोडक्शन पुरस्कार मिला है? भारत बायोटेक को मिला है, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भारत ने सोमालिया में अफ्रीकन यूनियन ट्रांजिशन मिशन को दो मिलियन डॉलर की सहायता राशि दी है। 880 क्वेश्चन पर आप पहुंच चुके हो, 44 दिनों में आपने 880 क्वेश्चन रिवाइज कर लिए। देखो जब ये शुरू किया गया था तो मैंने आपको बताया था आप धीरे धीरे ही तैयार करोगे, 20-20 क्वेश्चन ही तैयार करोगे, ये लंबा चलेगा सेशन, लेकिन आपका तैयारी, आपका रिवीजन बहुत ही बेहतरीन ढंग से होता जाएगा और हो भी रहा है। आई होप आपको वो चीज़ें रिकॉल हो रही हैं, ठीक है, और आप रिवीजन भी करते चल रहे हो और देख रहे हो सारे क्वेश्चन डायरेक्टली मिल रहे हैं आपको, ठीक है, चाहे वो आपकी किसी भी एग्जाम में बैठ रहे हो। चलिए तो बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। कल मैंने पूछा था आपसे कि कौन सा देश है दुनिया का सबसे बड़ा नार्को स्टेट बना है, जो वो है सीरिया। विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2023 में भारत है 40वें स्थान पर। आज आपको बताना है कि एमएसएमई दिवस मनाने की शुरुआत कब से हुई है, इसके अलावा फीफा की स्थापना कब और कहां पर हुई थी। दोनों ही क्वेश्चंस के बारे में आपको जो पता हो डिटेल में जरूर आंसर करना। जैसा कि मैंने आपको बताया है 30 तारीख से बेहतरीन क्लासेस आपकी होने वाली हैं, तो 30 जून से जुड़ना मत भूलिए। आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको बहुत ही बेहतरीन क्लासेस मिलने वाली हैं, बहुत ही बेहतरीन कॉन्टेंट के साथ। जुड़िएगा जरूर 30 जून को। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।